हाई गाईज, वेलकम तो मैं चैनल कुगिंग एड स्मार्ट टिप्स आज में बनाने वाली वो दूद की परी जो बहुत ही डेलिस्यस डीस है यह बहुत ही आसानी से बनता है और खाने में बहुत टेस्टी है तो होली आने वाली है तो मैंने सोचा क्यों ना कुछ स्वीट डी अधा लिटर दूद है और थोड़े से मिल्क मैंने अलग लिए है सूजी को गुथने के लिए दूद की परी बनाने के लिए सबसे पहले हम सॉब डूद त्यार कर लेते हैं तो हम सूजी को एक बड़े बॉल में डालेंगे और इसमें ये गुनगुना दूद है इसकी हैल्प से इसे गुथेंगे तो थोड़ा थोड़ा दूद डालकर इसे मिक्स करना है दूद को इसमें मिला दिया अब 10-15 मिनट के लिए मैं इसे पुलने के लिए छोड़ूँगी अब दूद की परी के लिए फिलिंग त्यार कर लेते हैं तो इसके लिए मैं गरी का जो बुरादा है नारियल पावडर इसको एक बॉल में डालूँगी यह बहुत ही आसाने से ग्रोसरी शॉप पे मिल जाता है अब इसमें आड़ करेंगे चीनी चीनी हम एक चमची डालेंगे क्योंकि हम दूद में भी डालने वाले हैं और इसमें डालेंगे दूद का पावडर देखिए फ्रेंट मैंने पूरा पैकेट का दूरी उच किया है यह 20 ग्राम का है दस रुपए का मिल जाता है यह तुम सब चीजों को मिक्स कर लेंगे इसको मैं अच्छे से मिला लिया अब इसमें आड़ करूंगे मलाई इसमें मैंने फ्रेस मलाई ली हुई है दो चमच के करीब मलाई डालना है अगर यह सुखा लगे तो और एड मलाई कर सकते हैं मलाई को भी इसमें मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया लगवग दो चमच मलाई में यह अच्छी से फीलिंग टैयार हो गई देखिए फ्रेंट्स फीलिंग भी हो गई रेडी इसको मैं रख देती हूं और मैं सूजी को देख लेती हूं वह पूला की नहीं यह देखिए बहुत सक्थ हो चुका है इसमें और दूर डाले की जरूर थे अब इसको हैंड से अच्छे से में गूत लेती हूं ताकि इसका स्टॉप डो तैयार हो जाए देखिए फ्रेंट्स मैंने सूजी का स्टॉप डो तैयार कर लिया है अब इसकी में छोटी छोटी सी लोई बनाऊंगी कि छोटी छोटी सी बनानी है और सुखे मैदे की हैल्प से इसको बेल लेना है पुरिया बेल लेनी है इतने बड़ी बड़ी पूरिया बेल लेनी है इसी तरीके से में छोटी-छोटी इसी पूड़ियां बना लूँगी देखें फ्रंट सारी पूड़ियां मैंने त्यार कर ली हैं अब इसमें इसमें फिलिंग डालूँगी तो एक पूड़िक ऐसे लेना है और इसमें मैंने पूड़िक ऐसे रखा और इसमें में डालूँगी फिलिंग थोड़ी सी फिलिंग रखनी है बिल्कुल सेंडर में अब किनारों के लगाना है थोड़ा सा दूर ताकि अच्छे से सील हो जाए और इसको ऐसे विल्कुल गुजिया से दे देनी है इसको चारों तरप से ऐसे ऐसे प्रेस कर दिजिए ताकि यह खूले नहीं इसी तरीके से सारी दूद की परी में त्यार कर लूँगी यह दिखे मेरी दूद की परी त्यार हो गई इसी तरीके से में सारी परी को त्यार कर लूँगी इसी तरीके से दूसरा भी में बना के दिखाती हूं आपको इसको ऐसे फिल कर दीजिए है नहीं आसान खाने में बहुत टेस्टी लगता है यह तो आप इसे जरू ट्राइ करिएगा यह देखिए यह मेरी दो परी त्यार हो गई । दीखे फ्रेंड्स सारे दूसरी परिमेने त्यार कर लिए अब गैस पर मैंने चणा दिया है दूसर करना ही दूसर को एक बॉल가 होने अगर जो बादम लिया था मैंने उसको भी कूट लिया है इसको भी डालूज दूद के अंदर इसको भी दूद में एच्छे से मिला देना है दूद में एक उबाल आ चुका है अब इसमें में अड़ करूंगी चीनी दो चमाच चीनी डालना है इंसे चीजों को अच्छे से mix कर देना है को कर दो मिनट तक उछी मिक्स होने के लिए पकाये की दूधता सदी चीजों मीके हों चुकी है अब कर ब我是 यह मिरंगी इन पर्जयों को तोैंग एक-पक करर के इस परिवाइब हैं दूध्ध बेलकूल गरम होना चाहिए आराम आराम सेके करके डालिएगा अब चम्मच की हाल से थोड़ा साइज को हिला देना है और लगभग 10 मिनाट तक इसको दूद में पकाना है ख्ले मेडियम ही रखिएगा देखिए फ्रेंट 10 मिनाट हो चुका है दूद की परी बिल्कुल बनके हो गई है रेडी जब यह पक जाता है तो यह परियां उपर लगती है तैरने यह को खोच चुका है मैं गयास को कर देती हूं और इसे में सर्व कर लेती हूं इसे मैं निका कि अधिन डालेंगे थोड़ा दूद दूद भी गाड़ा हो चुका है इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा है तो बन बहुत अच्छी आ रही है अब इसे वह करूंगे थोड़ी सी गार्निसी कर लिए गर्मा गर्म दूद की परी बनके बिल्कुल है रेडी आप भी से ट्रा कराने के लिए मेरे चैनल को सब्स्राइब करना ना भूलें थैंक यू